फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे famous English writer Katherine Mansfield की एक स्टोरी के बारे में जिसका नाम है The Fly. इसे 1922 में लिखा गया था और इसी साल इसे पब्लिश भी किया गया था। फ्रेंड्स, ये स्टोरी बहुत ही छोटी है, third person point of view से ये स्टोरी हमें बताई जा रही है और इसमें हमारे सामने केवल तीन कैरेक्टर्स ही आते हैं। स्टोरी में कुछ मेजर थीम्स को डिस्कस किया गया है जिसमें वॉर, डेथ और ग्रीफ ये तीनों शामिल हैं। यानी जंग जंग के में होने वाली जो डेथ होती है, लोगों की मौत होती है वो, और उससे क्या दर्द रहता है, कैसे लोग उस दर्द से, उस पेन से डील करते हैं, इन सारी चीज़ों को यहाँ पर बताया गया है। साथ ही अगर बात करें राइटर की तो Katherine Mansfield एक बहुत ही फेमस मॉडर्निस्ट राइटर थी और अपनी शॉर्ट स्टोरीज़ के लिए जानी जाती थी। उनका जन्म हुआ था 14 अक्टूबर 1888 में और उनकी डेथ हुई थी 9 जनवरी 1923 में। उनकी फेमस वर्क्स में a cup of tea, the doll's house, the wrong house, her first ball, ये सभी शामिल हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं और स्टोरी को समझने की कोशिश करते हैं। स्टोरी की शुरुआत होती है और हमारे सामने दो कैरेक्टर्स दिखाए जाते हैं। पहला कैरेक्टर है मिस्टर वुडविल्ड का, जो कि एक बूढ़े जेंटलमैन हैं, और दूसरा कैरेक्टर है उनके बॉस का। यहाँ उनका नाम नहीं बताया जाता, पूरी स्टोरी में उन्हें बॉस कह के ही बुलाया जाता है। अब ये जो बॉस हैं, इनके बारे में बताया जाता है कि ये बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग will power वाले इंसान हैं, बहुत एनर्जेटिक हैं और बहुत फुर्तीले भी हैं, जबकि ये मिस्टर वुडविल्ड से पाँच साल बड़े हैं। ये जो मिस्टर वुडविल्ड हैं, इनकी तबीयत अक्सर ख़राब रहती थी और इसलिए इन्होंने अपनी जॉब छोड़ दी, ये रिटायर हो चुके हैं। लेकिन ये बॉस जो है, ये अभी भी बहुत एक्टिव हैं, बहुत काम करते हैं। लेकिन फिर भी इन दोनों की दोस्ती नहीं ख़त्म हुई है और अक्सर शाम में बैठकर ये इस बॉस के ऑफिस में बातें करते हैं। अब यहाँ ये भी बताया जाता है कि मिस्टर वुडविल्ड जो हैं, उनकी याददाश्त अब उतनी अच्छी नहीं रही है, वो अक्सर चीज़ों को भूल जाया करते हैं। तो ऐसे ही यहाँ पर ये दोनों बैठे हैं और ये जो बॉस है, ये मिस्टर वुडविल्ड को अपने ऑफिस का डेकोरेशन दिखा रहे हैं कि ये फर्नीचर कितना सुंदर है और नई इलेक्ट्रिक हीटिंग लगी है कमरे को गर्म करने के लिए, ये सब कुछ उन्हें बता रहे हैं और मिस्टर वुडविल्ड भी इंजॉय कर रहे हैं। अब मिस्टर वुडविल्ड की बारी आती है और वो कहते हैं कि वो भी बॉस को कुछ बताना चाहते थे, लेकिन अभी उन्हें याद नहीं आ रहा कि वो क्या बात थी।
अब ये जो बॉस हैं वो कहते हैं कि कोई बात नहीं, तुम्हारी उम्र हो चुकी है, मैं समझ सकता हूँ, और उसे कुछ विस्की पीने को देते हैं कि कुछ विस्की पियो, इससे तुम्हारा मन तरोताज़ा होगा, शायद तब तुम्हें वो बात याद आएगी। और जैसे ही वुडविल्ड विस्की पीते हैं, सचमुच उन्हें वो बात याद जाती याद आ जाती है और वो बॉस से कहते हैं कि अभी हाल ही में उनकी जो दोनों बेटियाँ थी वो बेल्जियम गई हुई थी। वहाँ बेल्जियम में मिस्टर वुडविल्ड के जो सन हैं उनकी ग्रेव है, यानी उनके सन की डेथ हो चुकी है जंग में, और उनकी जो ग्रेव थी वहाँ पर उनकी दोनों बेटियाँ गई थी अपने भाई से मिलने के लिए। तो इस दौरान उन्होंने वहाँ पर ये जो बॉस हैं उनके बेटे की ग्रेव को भी देखा। उनके बेटे की डेथ भी वॉर में ही हो गई थी, जंग में उसकी भी डेथ हो गई थी, और वहाँ पर उसकी ग्रेव को भी उनकी बेटियों ने देखा। अब अचानक से अपने मरे हुए बेटे की बात को सुनकर इस बॉस को थोड़ा शौक तो लगता है, लेकिन वो वुडविल्ड को दिखाने नहीं देते, क्योंकि छः साल पहले वर्ल्ड वॉर वन में उनके बेटे की डेथ हुई थी और अब कहीं ना कहीं वो इस बात से ऊपर उठ चुके थे, उसे भूल चुके थे। लेकिन अचानक से ये बात सुनकर उन्हें कहीं ना कहीं एक सडन लॉस फील होता है। वुडविल के जाने के बाद ये जो बॉस है ये अपने क्लर्क को बुलाते हैं जिसका नाम है मेसी, और उसे कहते हैं कि कोई उन्हें डिस्टर्ब ना करे। उन्हें लगता है कि चूँकि अचानक से उन्हें उनके बेटे की याद आ गई है तो अब वो ज़रूर रोएंगे अपने मरे हुए बेटे को याद करके, लेकिन ऐसा नहीं होता है और उन्हें बहुत सरप्राइज़ भी फील होता है कि आखिर वो रो क्यों नहीं रहे हैं। वो अपने बेटे की फ़ोटो को देखते हैं जो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लग रहा है, ऐसे मजबूत इरादे वाला उनका बेटा लग रहा है, जबकि उन्हें याद आता है कि उनका बेटा कितना मुस्कुराता था, हमेशा फ़नी हरकतें करता था। ये सारी चीज़ें वो सोच ही रहे होते हैं कि तभी उनकी नज़र एक फ्लाई पर पड़ती है, एक मक्खी पर पड़ती है जो कि उनकी इंक पॉट में गलती से गिर गई थी। वो देखते हैं कि ये मक्खी इंक पॉट से बाहर निकलने की कोशिश कर रही है और थोड़ा वो उसकी मदद करते हैं और बगल ही एक पेपर पर उस मक्खी को निकाल कर रख देते हैं। ये जो मक्खी है ये अपने पंखों को साफ़ करती है और उड़ने की कोशिश करती है। तो ये देखकर बॉस थोड़े खुश भी होते हैं कि किस तरह ये छोटी सी मक्खी इतनी मेहनत कर रही है, लेकिन वो एक तरह से उसे एग्जामिन करना चाहते हैं कि और कितनी ताकत है उस मक्खी में, और उसके ऊपर एक बूंद इंक वो दोबारा से डाल देते हैं। दोबारा मक्खी अपने पंखों को साफ़ करने की कोशिश करती है, कर भी लेती है कि तब तक फिर तीसरी बार ये जो वुडविल्ड हैं वो उस पर इंक डाल देते हैं। अब बेचारी मक्खी बहुत थक चुकी है, उसमें ताकत नहीं है कि वो फिर से अपने आप को साफ़ करे, और तब तक तीसरी बार ये जो मिस्टर बॉस हैं वो फिर से उस पर इंक डाल देते हैं और अंत में ये जो मक्खी है उसकी डेथ हो जाती है। उसमें अब इतनी ताकत नहीं बची कि वो अपने पंखों को साफ़ कर पाए, उड़ पाए, और इंक में डूबकर उसकी डेथ हो जाती है।
इसके बाद ये जो बॉस हैं, ये उस मक्खी को डस्टबिन में फेंक देते हैं और साथ ही जिस पेपर पर उन्होंने उस मक्खी को रखा था, उस पेपर को भी फेंक देते हैं। और फिर मेसी से अपनी जो, उनकी जो क्लर्क है, उनसे कहते हैं कि उन्हें नया पेपर फिर से ला के दिया जाए। और जब वो ऐसा कहते हैं, कहकर वापस अंदर आते हैं तो उन्हें याद नहीं आ पाता कि आखिर इस मक्खी को परेशान करने से पहले वो किस बारे में सोच रहे थे। यानी इस मक्खी को परेशान करने में, उसे मारने में वो इतना खो चुके हैं कि उन्हें अपने बेटे के मरने की याद फिर से वो भूल चुके हैं, उन्हें याद नहीं आ रही। और स्टोरी यहीं पर ख़त्म होती है। स्टोरी में ये जो मक्खी है, ये ह्यूमन हेल्पलेसनेस को दिखाती है कि किस तरह ह्यूमन कमज़ोर होते हैं और साथ ही बॉस के थ्रू हम ये भी देखते हैं कि ह्यूमन जो है, उनकी माइंड कितनी जल्दी चेंज होती है, उनकी इमोशंस कितनी जल्दी चेंज होती है। तो फ्रेंड्स, ये थी Katherine Mansfield की स्टोरी The Fly. अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर करिए।